जारखंड में अपनी खोई जमीन पाने में जुटा आर जेटी पलामू के छतरपुर में 23 अक्टूबर से सुरू होगा तेजस्वी आपके द्वार कारिक्रम हर महीने दो दिन जारखंड का दौरा करेंगे लालू के लाल राष्टिय जनता दल जारखंड में अपनी खोई जमीन को पाने में जुट गया है राज में संगठन को धार देने की जिम्मेदार खोई तेजस्वी यादव उठाए है वे हर महीने दो दिन जारखंड में बिताएंगे और गहन जन संपर्थ अभियान चलाएंगे इसकी सुरुआ 23 अक्टूबर को छतरपूर विदान सभा से करेंगे यहाँ वे 23 और 24 अक्टूबर को तेजस्वी आपके द्वार कारक्रम चलाएंगे इस कारक्रम के तहट वे लोगों के घर घर तक जाएंगे इसके माध्यम से वे बूत इस्तरपर पार्टी को मजबूर बनाने की कोसिस करेंगे अपने गड़ को मजबूर बनाने की कवायत तेजस्वी यादव का यह कारक्रम चतरपूर से सुरू होकर दनवाद और देवघर तक जाएगा इन जिलों के सभी विदानसभा छेत्र को तेजस्वी ना पेंगे इस कारक्रम के माध्यम से ये जारकंड में अपनी खोई जमीन को वापस पाने की कोसिस करेंगे साथ ही इसके माध्यम से ये जारकंड के हर छोटे और बड़े नेता की राय को जानने की कोसिस करेंगे राची में किये राजिस्तरिये रैली इससे पहले इसे महीने तेजस्वी राची में अपना सक्ति प्रदसंद कर चुके हैं 19 सितंबर को उनकी यहां राजिस्तरिये रैली हुई थी जिसमें राजबर के सेक्ड़ों कारकरता सामिल हुए थे एक विधायक वाली पार्टी की जारकंड में अपनी छवी को तेजस्वी बदलना चाहते हैं इसके साथ ही आगामी बिधानसवा चुनाव में वे महागटबंदन में ज़ादा सीटों पर दावा कर सके इसके माध्यम से वे इसकी तैयारी भी अभी से सुरू कर दिये हैं 2024 को लक्ष कर हो रही तैयारियां 2024 में लोगसवावा बिधानसवा के चुनाव होने हैं आर जेडी इसी उद्देश से लगाता तेजस्वी यादव के एक आरकरम बना रहा है आर जेडी छोड़ कर जो नेता दूसरे दल में चले गए हैं उन्हें भी पुना लाने का प्रियास भी स्तुरू हो गया है